अलाम अलीकों पाक्विलर्स मेरा नाम है सुनील मंच और मैं आज आपके लिए एक कंपारिजन वीडियो लेके आए हूँ याद रहे है पाक्विल्स पाकिस्तान की सबसे बड़ी मार्केट प्लेस है जहां पर आप गाड़ियां बाइक यह उनसे रिलेटेड आटो पार्स खर कि मुझे किसी एक कंपनी से किसी दूसरी कंपनी से को खास लगाओ नहीं है अर बंदी के अपनी परसनल चोईस हो सकती है मेरे पास यह दोनों गाड़िया मौजूद भी है मेरे अपने इस्तमाल में भी है और मैं कोशिश करूँ का इस वीडियो में आपको एक जस्ट कंपै में भी लोगों को काफी कहिए उसकी रीजिए यह है कि ड्रीम की प्राइच के साथ विडी ऍटें लगा 準फ 10 लग ऑग की जो ऑई रहराइज करते हैं वह एक लिगिद्समें प्राइस हो था हो थी जब आप गाड़ी खरीद ने जाते हैं, जिसको आप अन रोड प्राइस वोलते हैं, वो बड़ी इफरेंट होती है, अभी as for now, Toyota Grandi CBTi, top of the line है, इसकी प्राइस है 35,16,000 अगर आप इस गाड़ी को लहूर में शोरूम से निकालते हैं, तो आपको पे आउडर अमाउंट जो देनी पड़े कि 35,16,000 है, as opposed to, अगर आप होंडा सिवेक 1.8 ओरियल लेती हैं, उसकी जो बेसिक प्राइस है, वो 33,99 है, but again, that is a misconception, because 33,99 में वो गाड़ी जो आती है, वो बेसिक गाड़ी है, जिसमें ना TV होगा ना leather होगा, so अगर आपने एपल-एपल कंपैरेजन करने है, because इस गाड़ी के अंदर 35,16,000 पाए के अंदर TV, लेधर, रिवर्स कैमरा सब आता है, so अगर आप उस गाड़ी को कंपेर करें, सिविक के उस वेरियंट के साथ, जिसमें लेधर और TV आता है, तो उसकी इनवोईस तकरीबन 36,16,000 पाए है, 35,16,000 वर्सिस 36,16,000, एक लाख र मुझ भी, निदेग flu काद cheeat हैं, इस की एलीड़ी है, इस एली डी है, इसकी एलीड़ी जरा जाधा हुबशूरत है, जब इसकी लाइट जलती है, और इसके इंडिकेटर है, तो बहुत भिटरा क्रों का काम कर दिया गया है, तोनों के अंदर फॉग लेम्स मुझ इनों क के अंदर फ्रंट जो है आपको कैमरा मिलेगा रिवर्स कैमरा मिलेगा सो यह सारी चीज़ दोनों में कॉमन है अगर आप वील्स के उपर आ जहें तो दोनों गाड़ियों के अंदर 16 इंच के आपको अलोई वील्स मिलते हैं तो डिफरेंस बिंग आपको सिविक के अंदर पच पनार 16 तो टायर की अगर चुड़ाई की बात करें तो लोकल जो टायर बीजी लग जो सिविक में यूज़ हो रहा है वो इससे जादा चौड़ा है बाट इसके अंदर एक इंपोर्ट टायर लगाव है इंटिरियर की शेप अगें एक सब्जेक्टिव में यह रहे किस इसकी इंटीर की शेप पसंदाती है किसी को इसकी आती है सो मैं उस पर कॉमेंट नहीं करूँगा लेकर आप इंटीर के ऊपर आएं तो इंटीर के अंदर अगर आप हैड़ उनिट की बात करें तो मेरे ख्याल से जो ट्योटा का हैड यूनिट है मुझे लगता है कि वो वह बड़ा है, प्लस उसके अंदर Toyota Connect की एक option दी जाती है, जो कि छे महीने के लिए फ्री सर्विस है, और Toyota Connect के ओपर अगर आप इन्फोमिशन चाहते हैं, तो मैंने Toyota Grandi की एक डिटेल वीडियो बनाई है, जिसका मैं लिंक इसमें लगा दूगा, इन शौर्ड मैं आपको बता है 1.8 और आपको छे महीने के लिए सर्विस फ्री है, सिविक में ऐसी कोई एब मौजूद नहीं है, आप कोई भी अगर ट्रेकर या कोई चीज आफ्टर मार्केट लगाना साथे हैं, तो लगा सकते हैं, बड़ प्री लोडडिट कंपनी की तरफ से नहीं आती, सिमिलरली अ जब आप ड्राइविंग पॉस्टिर की बात करते हैं, जब आप गाड़ी में बैठते हैं, तो आपकी जो रोड हाइट होती है, या ड्राइवर को जो एक फील आती है, वो इन दोनों गाड़ी में काफी फरक है, सिविक एक स्पोर्टी स्टाइल की गाड़ी है, अगर आप पोश्ट क करोला, थोडा मुश्किल है, कर Nine one, का जो आपकी entry, exit easy है, या बड़ ऑगों के लिए इस गाड़ी कंदर बैठ़ मुश्किल होता है, और आप की ली यूकों के लोगों के लिए इस गाड़ी ऑनर बैठना थोड़ा मुश्किल होता है, और एक जेनरल जो फील हैं, और हम उन से पूखे कि आपने करोला क्यों ली तो उनका जो एक सबसे पहला जवाब होता है यह होता है कि जो सिभी कहना उसकी जो एक जो एक ब्रैंड वैल्यू वाइज ये गाड़ी जो एना ग्रैंडी से उपर लोगों के नजर में है मैं इससे डिफर करता हूँ और लोगों को पता है काफी दफा मैं वीडियो में इस बात के इदार कर चुको हूँ कि 1.3 करोला या XLI, GLI या ग्रैंडी में बहुत जादा फर्क है और अगर आप सिविक को ड्राइव करेंगे और करोला को ड्राइव करेंगे मेरे उपीनियन में एक जमाने में लोगों का ख्याल था कि जो करोला हो बड़ी हार्श होती है हार्ड होती है और पाकिसानी सड़कों के लिए रगड़ गाड़ी है तो इसलिए इसकी सिस्पेंशन जो है उसका रिस्पांस इतना बेतर नहीं है मैं इन दोनों गाड़ियों को रख भी चुका हूँ चला भी चुका हूँ वो टिल्ट कर सकते हैं आप मैनूल ऑटो नहीं है बड़ इसकी रेड सीट जो इसको तेल्ट कर सकते हैं जो के सिविक में आपको आप्शन नहीं है इसके लावा ग्रैंडी की जो पिछली सीट इसके उपर आइस वफेक्स क्लिप में मौझूद है जो के इक इंटरनेशन सेफटी के लिए जो के सिविक में मौझूद नहीं है अगर हम दोनों के इस गाड़ी को पेर करने पर आ रहे हैं तो अगर दूसी चीज जो मिझे बहुत जादा इफ्रेंशेटिंग फेक्टर नदर आता है ग्रैंडी कम्स एक्विप्ट विद गेर शिफ्ट है आप स्टेर मुझूद है और तमाम चीजें तकरीबन कॉमन है यस करोला 2016 से पहले बगार इम्मोबिलाइजर के आती थी और सिविक में मुझूद था बट 2016 में जब इस गाड़ी का फेसलिफ्ट आया है तो इस गाड़ी के अंदर इम्मोबिलाइजर भी मुझूद है तो उस लिहास से दोनों गाड़ीया जो है तकरीबन एट पार है एक चीज जो इस गाड़ी के अंदर मुझे इससे बितर लगती है इसके अदर एलेक्राणिक हैंड ब्रेक है जबके इसके अंदर एनलोग हैंड ब्रेक मौझूद है आज कल की मौड़न गाड़ीयों के लिहास से मेरे ख्याल मेरे ख्याल से ग्रेंडी डिलिवर्ज मौर पावर देन दिस कार येस दिस कार लोक्स मोर स्पोर्टी मोर मौडरन दैन दे ग्रेंडी तो अगर आप भी टेटा यह से वेक यह कोई भी नई गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो पार्क विल्स के निव प्राइस केल्गूलेटर अगर आप गाड़ी को अपनी डेस्टिनिशन के मुताबिक देखना चाहरे हैं कि आप जिस भी शहर से इंटरनेट को एकसेस करें और आप चेक करना चाहते हैं कि आपके शहर में यह गाड़ी कितने की कॉस्ट करेगी तो पार्क विल्स के निव प्राइस सेक्शन में जाए वहाँ पे अन रोड प्राइस जो टूल है उसको यूज करें अपनी शेयर को सिलेक करें अपनी मर्जी की गाड़ी को सिलेक करें और आपके सामने एक्जेक कॉस्ट आजएगी कि वह आपको गाड़ी बोथ केसेस ऑफ फाइलर और नॉन फाइलर हैं तो आपको कितने का पे स्क्राइब नहीं किया सिस्क्राइब करें बेल आइकॉन पर क्लेक करें ताकि आपको हराने वाली वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मिलता रहा है मैंने कोशिच यह किए कि अपनी पसंद या ना पसंद को साइट पर रखते वे आपको एक अबजेक्टिव कंपैरसन द झाल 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 झाल